जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो HPPSC ने अपडेट किया है सिलेबस Sub Inspector पर, उसका क्या प्रभाव पड़ेगा। तो हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बता दूं कि जो ये रूल्स नोटिफाई हुए हैं HPPSC की तरफ से, ये Sub Inspector पर भी लागू होंगे, क्योंकि इसी के लिए जो है इन्होंने स्पेसिफिकली जो पोस्ट पहले एडवर्टाइज की गई थी HPSSC द्वारा, उन्हीं के ऊपर ये रूल जो है लागू होंगे। तो हम सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं प्री एग्ज़ाम के बारे में। तो दोस्तों इस जो नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग बड़े डिफाइन, बड़े अच्छे तरी, तर, तरीके से डिफाइन कर दिया गया है डिफरेंट जो है सेक्शंस सिलेबस के। HP GK की बात करें तो 30 नंबर की आएगी। अगर इंडिया जीके प्लस इंटरनेशनल जीके की बात करें तो 30 नंबर की आएगी और इंग्लिश और हिंदी 20-20 नंबर की आएगी। अब मैं आपको इसमें क्लेरिफाई करना चाहूँगा जो शायद कमीशन ने क्लेरिफाई नहीं किया है कैंडिडेट्स और थोड़े कंफ्यूज भी हैं कैंडिडेट्स। तो मैं आपको बताऊंगा कि ये जो HP GK 30 मार्क्स की बताई गई है, इसमें वो सारी चीज़ें इंक्लूड होंगी जो मैं अपनी पहले की वीडियोस में बता चुका हूँ, जैसे हिमाचल की जियोग्राफी हो गई, हिस्ट्री हो गई और इकोनॉमी हो गई। तो ये सारी जो है 30 नंबर में कवर होंगी और इसके लिए आपको करंट भी पढ़ने पड़ेंगे हिमाचल के। इसी तरह अगर इंडिया और इंटरनेशनल अफेयर्स की बात करें जो इस नोटिफिकेशन में दिया गया है, तो इस ये भी 30 मार्क्स का है, लेकिन इसमें भी जो आपकी इंडियन हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी और ये सारी चीज़ें जो इकोनॉमी मैं आपको पहले बता चुका हूँ, वो उन सारे जो सेक्शंस हैं क्वेश्चन आएंगे। वो डिपेंड करेगा एग्जामिनर पे कि वो कौन से सेक्शन से कितने क्वेश्चन दे। और इंग्लिश की बात करें तो स्पेसिफिकली 20 जो है इंग्लिश लैंग्वेज से आएंगे, 20 जो मार्क्स हैं हिंदी के लिए यहाँ पर दिए गए हैं। तो अब कैंडिडेट्स को बहुत ज़्यादा जो है फोकस इंग्लिश और हिंदी पर करना होगा ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है स्कोरिंग कर सके। इसके साथ बताना चाहूँगा कि ये जो टोटल जो है 100 MCQs आएंगे इस एग्ज़ाम में और 100 ही मार्क्स का ये पेपर होगा और ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों हो सकता है, ये कमीशन जो है डिसाइड करेगा अपने लेवल पे। और इसके साथ साथ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं दो, नंबर एक जो है इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी। पहले के Sub Inspector के एग्ज़ाम में नेगेटिव मार्किंग नहीं होती थी, लेकिन अब जो है नेगेटिव मार्किंग होगी। इसके साथ साथ एक और जो चीज़ ऐड की है इन लोगों ने, 35% जो है मिनिमम जो है मार्क्स होने चाहिए क्वालिफाई करने के लिए एग्ज़ाम को। तो ये दो इम्पोर्टेंट चीज़ें थी जो आपको बतानी थी। इसके साथ अगर मेंस की बात करें तो दोस्तों मेंस के बारे में थोड़ी सी अस्पष्टता इस नोटिफिकेशन में आई है। जो स्पेसिफिक सिलेबस नहीं बताया गया है और कमीशन ने कहा है कि वो टाइम टू टाइम जो है अपडेट करती रहेगी मेंस का सिलेबस। तो जहाँ तक मेरी एनालिसिस है, मैं यही बताऊंगा आपको कि इसमें मेंस में वही इंग्लिश और हिंदी सब्जेक्ट रहने वाले हैं और जो हंड्रेड मार्क्स का जो है एग्ज़ाम आएगा और उसमें से फिफ्टी फिफ्टी वेटेज होगी। इसके साथ आप बोर्ड की दूसरी, माफ़ कीजिएगा, कमीशन की दूसरी नोटिफिकेशन का भी वेट कर सकते हैं, लेकिन तब तक आप, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप जो इंग्लिश और हिंदी पे फोकस करते रहें। इसी के साथ साथ कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, जैसे मेरिट जो होगी वो मेंस पे ही डिपेंड करेगी और उसके ही मार्क्स जो है मेरिट के लिए जुड़ेंगे। इसके साथ साथ जो मेंस एग्ज़ाम के बाद जो है दो कैंडिडेट जो ईच पोस्ट के लिए दो कैंडिडेट्स जो है डॉक्यूमेंटेशन के लिए बुलाए जाएंगे, जबकि HPSSC में तीन कैंडिडेट्स बुलाए जाते थे। तो ओवरऑल एनालिसिस से ये लग रहा है कि कहीं ना कहीं Sub Inspector का जो एग्ज़ाम है वो एलाइड के लेवल पे जो है इसको करवाया जा जाना है और इसका जो एग्ज़ाम का स्टेटस है वो भी एलाइड के बराबर है, बराबर ही बना दिया गया है। इसके साथ ही इसमें दो तीन चीज़ें और दी हैं, जैसे रीचेकिंग जो है मेंस के एग्ज़ाम की नहीं अलाउड होगी और जो डिफरेंट पनिशमेंट्स जो हैं आपको अगर आप चीटिंग करते हैं एग्ज़ाम हॉल में तो आपके लिए डिफरेंट पनिशमेंट्स का जो है प्रावधान भी है। तो आ, मैं यही कहूँगा कि एग्ज़ाम जो है इस बार काफ़ी टफ आने वाला है। आप लोग अपनी तैयारी बिल्कुल करते रहिए, नोटिफिकेशन तो आती रहेंगी, लेकिन आप फोकस करें अपनी स्टडी पे। इसके साथ साथ प्री के लिए तैयारी करें अच्छे से, क्योंकि प्री इस बार जो है आपको सिलेबस भी बड़ा डिफाइंड बता दिया गया है। तो आपको अगर कोई डाउट होता है इसके अलावा Sub Inspector के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग, आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। बने रहिए मेरे साथ, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। जय हिंद।